नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आज अब से कुछ ही देर के बाद patna के करणी मार्ग स्थित मुख्यमंत्री आवास में विपक्षी दलों की सबसे बड़ी मीटिंग होने जा रही है, जिसको लेकर तमाम तैयारियां पूरी की जा चुकी है। बताते चले कि इस मीटिंग में 16 विपक्षी दलों की मौजूदगी होगी, जिसकी अध्यक्षता bihar के सीएम मुख्यमंत्री के द्वारा होनी है और तमाम राज्यों के वरिष्ठ नेता और मुख्यमंत्री एवं पूर्व मुख्यमंत्री patna पहुंच चुके हैं। हालांकि अभी कई और दिग्गजों की पहुंचने का इंतजार है। राहुल गांधी अब से कुछ ही देर में patna एयरपोर्ट पर पहुंच जाएंगे, जिसके बाद वो सदाकत आश्रम पहुंचेंगे। और आज की ये मीटिंग कितने बजे से शुरू होगी, कितने बजे तक चलेगी, किन किन नेताओं की शिरकत होगी और कौन से दिग्गज patna पहुंच चुके हैं, किन दिग्गजों का patna पहुंचना बाकी है और आज के इस मीटिंग में क्या बातें बेहद खास होंगी, किन बिंदुओं पर सबसे ज्यादा ध्यान केंद्रित होगा, सारी जानकारी आप तक पहुंचाते हैं। बताते चले कि विपक्षी एकता की मीटिंग से पहले bihar के वित्त मंत्री विजय चौधरी ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि बैठक का मुद्दा है कि हम लोग साथ मिलकर कैसे चुनाव लड़ेंगे, प्रधानमंत्री का उम्मीदवार कौन होगा, ये bjp प्रायोजित मुद्दा है। वहीं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने चिट्ठी लिखकर मीटिंग में केंद्र सरकार द्वारा लाए गए अध्यादेश पर चर्चा की मांग की थी। इस पर विजय चौधरी ने कहा कि पहले एकजुट होकर चुनाव कैसे लड़े, इस पर बात होगी, अन्य मुद्दों पर भी चर्चा हो तो अच्छा है। उन्होंने कहा कि पहले पीएम पद की रिक्ति होगी, उसके बाद नियुक्ति होगी। विपक्षी एकता के लिए bihar की तरफ से किए गए प्रयास की शिद्दत से चर्चा होगी। विजय चौधरी ने बताया कि सीट शेयरिंग और अन्य मुद्दों पर आगे की बैठक में चर्चा की जाएगी। बैठक में सभी चीजें तय होंगी। विपक्षी दलों की तरफ से जो भी पीएम बनेगा वो अभी के पीएम से बेहतर होगा। नीतीश कुमार खुद कह चुके हैं कि वे पीएम के उम्मीदवार नहीं हैं। बताते चले कि आज की बैठक में छह राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल हो रहे हैं। bihar के अलावा पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, दिल्ली, पंजाब और झारखंड के मुख्यमंत्री होंगे। इन छह प्रदेशों को मिलाकर कुल 155 लोकसभा की सीटें हैं। आज शुक्रवार को patna में आयोजित गैर भाजपा दलों के महाकुंभ में अगर एकजुट होकर एनडीए का मुकाबला करने पर सहमति बनी तो देश में एक नया सियासी समीकरण आकार लेगा। परस्पर विरोधी और समान विचारधारा के दलों का ये समीकरण बना तो एनडीए को आगामी लोकसभा चुनाव में करीब तीन लोकसभा सीटों पर कड़ी टक्कर देगा। ये तय किया जाना है कि bjp के खिलाफ विपक्षी दल वन अगेंस्ट वन की पॉलिसी पर काम करेंगे। मतलब ये कि bjp के खिलाफ विपक्षी दलों में से किसी एक दल का एकमात्र उम्मीदवार चुनाव लड़ेगा। जिन राज्यों के प्रमुख नेताओं के इस बैठक में जुटान हो रही है उनमें bihar, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, झारखंड, पंजाब और दिल्ली को मिलाकर कुल दो सौ तिरासी लोकसभा सीटें हैं। वहीं कांग्रेस शासित चार राज्यों में अड़सठ लोकसभा सीटें हैं। इस महामंथन के केंद्र में कांग्रेस पार्टी है, जिसका, जिससे बड़ा दिल दिखाने की उम्मीद सभी दलों को है। वहीं विपक्षी एकता की बैठक में चार पूर्व उप मुख्यमंत्री भी शामिल हो रहे हैं और ये सभी अपने अपने राज्यों में प्रभावी हैं। पीडीपी की महबूबा मुफ्ती और नेशनल कॉन्फ्रेंस के फारूक अब्दुल्ला का जम्मू कश्मीर में प्रभाव रहा है। इन दोनों के साथ कांग्रेस के आने से ये गठबंधन भाजपा को बराबरी का टक्कर देगा। बताते चले कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री शरद पवार, उद्धव ठाकरे पहले से ही कांग्रेस के साथ महाअघाड़ी गठबंधन में हैं। इस प्रदेश में कुल 48 लोकसभा सीटें हैं, इनमें भाजपा 41 जबकि यूपीए 5 सीटों पर काबिज है। 2019 में शिवसेना एनडीए के साथ थी, अब शिवसेना बाला साहेब भी विपक्षी गठबंधन में है। कांग्रेस सात राज्यों में सरकार में है, bihar, झारखंड और तमिलनाडु में वो सत्ताधारी गठबंधन में शामिल है, जबकि हिमाचल, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और कर्नाटका में उसकी अपनी सरकार है। इन चार राज्यों को मिलाकर कुल अड़सठ सीटें हैं। तमिलनाडु में उनचालीस में से छत्तीस सीटों पर क्रमश डीएमके, कांग्रेस आठ, सीपीएम तथा सीपीआई क्रमश दो दो और डीएमके अट्ठाईस पर का कब्जा है। बताते चले कि विपक्षी एकता की सबसे बड़ी मीटिंग की शुरुआत अब से कुछ ही देर में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सरकारी आवास पर सुबह 11 बजे से शुरू होने वाली है, जो कि संभवतः शाम 4 बजे तक चलेगी। विभिन्न बड़े मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। सबसे पहले इस मीटिंग का संबोधन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा होना है, जहां वो विपक्ष एकजुट कैसे हो सके, भाजपा को हराया कैसे जा सके, bjp के खिलाफ रणनीति किस प्रकार सेट होगी, उस पर चर्चा करेंगे। और इस मीटिंग में आखिरी में संबोधन राहुल गांधी के तरफ से किया जाना है। तमाम तैयारियां पूरी हो चुकी है। अब देखने वाली बात यह है कि इस विपक्षी एकता की मीटिंग में क्या बड़े मुद्दे निकलकर सामने आते हैं, किन मसलों पर निर्णय लिया जाता है और क्या इस विपक्षी एकता की मीटिंग में विपक्ष को पीएम का उम्मीदवार मिलेगा। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। नमस्कार।